अनफॉचनेटली एक दिक्कत आ गए थी लास्ट टाइम जब मैं Asus Zenbook 17 फोल्ड उस कर रहा था और उस प्रॉब्लम पर मैंने एक वीडियो भी बनाई है आई बटन में आप देख सकते हो से पर खेर Asus ने हमें फाइनली इसका रिप्लेस्मेंट भी भेज दिया है और टेस्ट इसके OLED डिस्पले पर सच में बहुत ही प्यारे निकल कर आते हैं अब डिस्पले तो अच्छी है बट अफकॉस यह एक फोल्डिंग मेकानिजम वाला लाप टॉप है तो क्रीज यहां पर डेफिनिटली विजिबल रहती है और तो विट टाइम इसकी आदत पढ़ जाएगी बाकी brightness के मामले में 500 nits तक जाता है और इसमें Dolby Vision HDR का भी support है और sound भाई इसमें काफी जादा loud है Herman Carden के speakers है इसमें जिसका stereo separation मुझे बहुत defined feel हुआ वैसे laptop mode से PC mode में switch करना हो या even tablet mode में इसका experience बहुत ही seamless है और in general इसके touch responsiveness भी बहुत speedy है also Zenbook का यह जो book वाला वाईव है न मुझे काफी पसंद आया एकदम premium feel है इसकी leather kickstand की sturdiness भी काफी अच्छी है खेर ports पर भी नजर डाल लेते हैं दो USB type C है यहां दोनों से ही charge कर सकते हो पर माल लो आप charging कर रहे हो तो आपके पास एक ही port extra available रहेगा वैसे type C to USB dongle भी दे रखा है तो बड़िया है बाकी extra ports चाहिए आपको तो अलग से USB extension ज़रूर लेना पड़ेगा और हाँ बाकी headphone jack भी ह यहां keyboard का scene थोड़ा सा अलग है starting में मुझे pair करने में इसको थोड़ा सा time लगा although feel wise premium ज़रूर है यह पर इसका जो tactical feel है bounce back का keyboard उसमें थोड़ा flex होता है और थोड़ा uneasy लगता है typing के वक्त कभी कभी maybe next generation में इस पर work किया जा सकता है battery backup और charging की बात करें तो 65 watt की fast charging के साथ आता ह मोड में जब आप यूज करोगे इसको अपने डेली टास्स जैसे YouTube वेब ब्राउजिंग और Microsoft सूट यूज करने के लिए तो यह आपको अराम से 7-8 गंटे का power backup दे देगा बट हां full screen पर of course थोड़ा सा कम ही रहेगा बाकिया आपको और ज्यादा battery life चीए तो power saver mode on कर लेना थोड़ा extra battery backup आपको और मिल जाएगा Zenbook 17-fold में एक front camera भी है for video calls but main चीज इसमें facial unlock है जो काफी accurate और snappy है और heat dissipation के लिए यहाँ पे एक vent भी दे रखा है और personally मेरी testing में ऐसा कोई major heating issue नहीं देखने को मिला इसमें even जब मैं heavy benchmarking कर रहा था अब पहले मुझे लगा कि सर्दी आ issue हमें देखने को नहीं मिला जिसका major reason है इसका processor इसमें Intel का Ultra Power Saving Series का processor है जो laptops के लिए एक high-end processor consider किया जाता है और साथ में 5200 MHz की 16GB LPDDR5 RAM है जिसके चलते multitasking का experience काफी smooth feel हुआ मुझे इसमें मैं 2-3 movies download कर रहा था साथी Valorant install किया और Microsoft Store से कुछ apps भी update हो रही थी इसमें पर इस fan noise भी था ना वो बहुत low था ऐसे एकदम pin drop silence में इसका पता चलता बस फिर मैंने Zenbook पर gaming भी try की although इसमें Iris graphic card है low graphics पर Valorant में 130 से 170 fps वेरी कर रहा था बट यार इसका display 60 Hz का है तो थोड़े frames के फोते हुए देख रहे थे rendering latency के चलते क्योंकि बाई processor तो 130 fps दे रहा था पर screen render नह थोड़ा सा high मिलता वैसे इसका भी solution है 60 fps पर frame rate lock कर सकते हो अब इस पर full blown gaming तो नहीं कर पाऊगे बट light titles चल जाएंगे अराम से productivity के मामले में थोड़ी बहुत hulky full की आप video editing इस पर कर सकते हो और photoshop के लिए इसको use कर सकते हो बाकी बात रही benchmark की तो वो मैं आपको अभी screen पर दिखा रहा हूँ आप pause करके अराम से check out कर सकते हो सारे ही benchmarks को detail में अब overall यह एक do it all device है जिसमें portability पर full focus है touch एकदम even है इसका snappy feel होता है daily usage में और इसके processor के according performance में zero compromise देखने को मिला मुझे although I wish इसमें एक sim card को option रहता तो travel करते वक्त सिर्फ एक ही device से सारा काम हो जाता but maybe that's for the next version